अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Conceptual Knowledge और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अजमल। डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ board of intermediate education Karachi की जो नया पेपर पैटर्न स्कीम है English Advanced फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के लिए, और ये किन किन ग्रुप्स के लिए है, साइंस ग्रुप में यानी pre engineering, pre medical, home economics, commerce regular and private दोनों के लिए, ह्यूमैनिटीज़ ग्रुप में भी रेगुलर और प्राइवेट दोनों के लिए, और मेडिकल टेक्नोलॉजी। तो इन ग्रुप्स के लिए ये जो English Advanced का कोर्स है फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का, जो उसका नया पेपर पैटर्न है, यानी जो आपके नए एग्जाम, अभी जो एग्ज़ाम होंगे 2022 में, वो इस पैटर्न के तहत लिए जाएंगे। आपको जैसा कि मालूम है कि सिंध बोर्ड ने अभी एक ऐलान किया था जिसके मुताबिक अब जो आपके पेपर्स होंगे उसमें आपके जो एमसीक्यूज़ होंगे वो टोटल मार्क्स उस सब्जेक्ट के 40% होंगे, यानी जो आपके जितने टोटल मार्क्स होंगे उस सब्जेक्ट के उसके 40% आपके एमसीक्यूज़ होंगे। इसी तरीके से जो आपके शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चन होंगे वो भी 40% होंगे और जो डिटेल्ड आंसर क्वेश्चन होंगे वो आपके 20% होंगे। तो इस हिसाब से जो English Advanced का कोर्स है फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के लिए, उसकी जो पेपर पैटर्न स्कीम होगी वो मैं आपके साथ अब शेयर करता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये आपको नज़र आ रहा होगा कि English का जो पेपर है English Advanced का वो 3 घंटे का होता है, ठीक है, और उसके टोटल मार्क्स 100 होते हैं। अब अगर आप 100 का 40% निकालेंगे तो वो बनेंगे 40, यानी जो आपके एमसीक्यूज होंगे सेक्शन ए के वो कितने होंगे, 40 मार्क्स के। उसमें आपको टोटल 40 एमसीक्यूज गिवन होंगे और आपको 40 के 40 अटेम्प्ट करने होंगे। एक एमसीक्यूज का एक मार्क होगा, तो इस हिसाब से आपके टोटल 40 मार्क्स बन जाएंगे। अब हम बात करते हैं सेक्शन बी की। देखिए सेक्शन बी आपका शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होगा और वो भी 40% होगा, यानी वो भी 40 मार्क्स का होगा। इसमें टोटल आपको 15 शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस गिवन होंगे जिनमें से आपने टोटल 10 अटेम्प्ट करने होंगे और एक क्वेश्चन के जो मार्क्स है वो आपके 4 होंगे। यानी अगर आप टोटल 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे और एक का नंबर, एक क्वेश्चन के 4 मार्क्स है तो आपके 40 मार्क्स बन जाएंगे, ठीक है। अब इस तरीके से हम बात करते हैं सेक्शन सी के डिटेल्ड आंसर क्वेश्चंस की। ये आपका 20% होगा, यानी टेन हंड्रेड का अगर आप 20% निकालें तो वो 20 बचेगा, तो 20 मार्क्स के आपके डिटेल्ड आंसर क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपको 3 क्वेश्चंस गिवन होंगे जिसमें से आपने टोटल 2 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे और एक क्वेश्चन जो है वो टोटल 10 मार्क्स का होगा, यानी आप दो, दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे और एक क्वेश्चन का नंबर 10 है तो टेन टू ज़ा ट्वेंटी, तो इस हिसाब से ये आपके ये ट्वेंटी मार्क्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो अब मैं आपको ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स बताता हूँ कि टोटल सेक्शन ए के फोर्टी मार्क्स होंगे, सेक्शन बी के भी फोर्टी मार्क्स होंगे और सेक्शन सी के भी ट्वेंटी मार्क्स होंगे। इस तरीके से ये आपके टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे। जो आपके इस साल जो एग्जाम होंगे Karachi Board में 2022 के, वो इस हिसाब से आपका जो है पेपर पैटर्न पेपर जो है वो तैयार किया जाएगा। तो अब आप इस हिसाब से जो है वो अपनी पेपर्स की तैयारी कीजिए। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए। मैं इसी तरीके की एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करता हूं और वो हर वक्त आपको मिलती रहेंगी। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।